नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त सोनू शर्मा इस वक्त मौजूद हूँ सिरसा के बी ब्लॉक के अंदर। और साथियों, मेरे यहाँ के आने का कारण ये है क्योंकि यहाँ पर राष्ट्रपति के उम्मीदवार संजीव कालड़ा जी मौजूद हैं। तो जानते हैं कि राष्ट्रपति पद के लिए ये अपनी दावेदारी कैसे जता रहे हैं और इनकी आगे की नीतियाँ क्या रहेगी। नमस्कार जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद सोनू शर्मा जी और Sirsa Ki Aawaz के व्यूअर्स का मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ। और आज मुझे बहुत खुशी है आप मेरे रेजिडेंस पे आए हैं और मेरे व्यूज़ अपने जो है व्यूअर्स को बताना चाहते हैं। तो जैसे जनरली में हम सिरसा के रहने वाले हैं, वैसे पेरेंट्स मेरे माइग्रेटेड हैं। लोग कहते हैं हमें शुरू में जब आए थे तो रिफ्यूजीज़ भी कहते थे, लेकिन ऐसा अब नहीं है, अब लोग बदल गए हैं। तो मेरे दादाजी यहाँ जो है माधु सिगाना गांव में दुकान करते थे, अड़तालीस उनचास के बाद उन्होंने शुरू कर दी थी और जब तक जीवित रहे थे वो वहीं दुकान करते थे माधु सिगाना गांव में, डिस्ट्रिक्ट सिरसा में। फादर मेरे टेंथ में बड़ी मुश्किल से कुल्फ़ियाँ वगैरह बेच के और वो जो है उन्होंने टेंथ की। उसके बाद श्री अमृतसर साहिब में जब कोई कोई बच्चा पढ़ने जाता था बाहर सिरसा से, उन्होंने फार्मेसी की वहाँ से, वहाँ मेडिकल कॉलेज था शायद या फार्मेसी कॉलेज से उन्होंने फार्मेसी करके फिर सिरसा में सिविल हॉस्पिटल में जॉब की और उनका नाम है श्री नानक चंद जी कालड़ा और अब वो एक्सपायर हो गए हैं। और मेरी माता जी श्रीमती कृष्णा देवी ने जेबीटी टीचर के तहत सिरसा हरियाणा में जो है गवर्नमेंट जॉब की है और जो है वो यहाँ सिरसा में जिस स्कूल में भी रहे उसको डेवलप करने की उन्होंने कोशिश की है। और मेरा नाम जैसे आपने बता ही दिया है, संजीव कुमार कालड़ा है। मैं टेक्निकल डिपार्टमेंट से रिटायर्ड मैथमेटिक्स का लेक्चरर हूँ। अगस्त 2020 को मैं रिटायर हो गया था। अब दो साल से मैं नेट पे सोशल मीडिया के थ्रू फ्री मैथमेटिक्स की कोचिंग दे रहा हूँ, वीडियोस दे रहा हूँ मैथमेटिक्स की और नोट्स दे रहा हूँ, ताकि आने वाले टाइम में उनको वाइंड अप करके बच्चों को मेरा ये मंशा है कि फ्री बंटवाऊँगा, जो ज़रूरतमंद बच्चे होंगे उन्हीं को ही बांटेंगे जितनी मेरी कैपेसिटी होगी फाइनेंशियल।
तो अब राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने की मन में इच्छा कैसी आई आपकी?
तो जो इधर उधर जब मैं जाता था सुबह चाय वाय पीने, तो वो कहते जी कोई नया काम करो, यहाँ के मैथ के जैसे आप प्रोफेसर हो तो प्रोफेसर गणेशी लाल के रास्ते पे चलो बनाए हुए, वो गवर्नर बने हैं, आप भी कुछ ऐसा चलो। तो गवर्नर तो जो है वो माननीय राष्ट्रपति जी के हाथ में होता है किसी को बनाना। तो मैंने कहा क्यों ना मैं बाई चांस राष्ट्रपति जी के चुनाव आ गए थे तो मैं राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने की सोच रहा हूँ और उनतीस से पहले पहले फार्म भरने की कोशिश करूँगा।
हम्म हम्म हम्म।
नहीं, कितनी चुनौतियाँ राष्ट्रपति के चुनाव में चुनौतियाँ भी बहुत होती है, तमाम बातें हमारे दर्शकों के साथ साझा कीजिए।
मैं ये जो है कहना चाहूँगा शर्मा जी, आपके चैनल के माध्यम से कि मीडिया मुझे शुरू से सहयोग करता आ रहा है। लगभग बीस साल से मैं एनजीओ से जुड़ा हुआ हूँ, शुरू से मीडिया मेरे को सहयोग करता आ रहा है और आपके सहयोग से मैं फिर जब फॉर्म मेरा ओके हो जाएगा उनतीस को तो मैं डिफरेंट जो है पार्टीज़ के जो है सभी के पास जाऊंगा। मैंने सुना है जो बीजेपी की कैंडिडेट हैं मैडम द्रौपदी जी, वो भी सभी के पास जा रही हैं, सोनिया गांधी जी के पास भी जा रही हैं और भी जो दूसरे पार्टी के जो हैं पॉलिटिशियंस उनके पास जा रही हैं।
नहीं, जैसे आप चुनाव का फार्म भरने के बाद में उसके बाद में अलग अलग पार्टी के सभी नेताओं से मिलोगे?
हाँ जी, बिल्कुल, सभी से मिलूँगा और उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि मैं क्योंकि गजटेड अफसर रहा हूँ और मेरे में खूबी भी है, वो ये है कि मैं एक कभी किसी पार्टी को ज्वाइन नहीं किया और राष्ट्रपति का पद जो है वो संवैधानिक पद है, ऐसा पद जिस पे कोई भी जो है नेता नहीं खड़ा हो सकता किसी पार्टी का। तो मैं एक ऐसा कैंडिडेट होऊंगा मेरा ख्याल में सभी में से जो जिसने कोई पार्टी नहीं ज्वाइन करी, जो रिटायर्ड गजटेड ऑफिसर रहा है हरियाणा में और वो जो है संवैधानिक पद के लिए अप्लाई कर रहा है। नहीं तो अक्सर क्या होता है शर्मा जी कि लोग कहते रहते हैं कि मैं इस पार्टी, ये मेरी पार्टी माँ बाप है, ये पार्टी मेरी माँ बाप है, लेकिन जब कोई अच्छा पद मिलता है राष्ट्रपति का तो माँ बाप के पद को छोड़ के उस पद में अप्लाई कर देते हैं।
तो अगर आप राष्ट्रपति बन जाते हैं तो प्राथमिकता आपकी क्या रहेगी?
क्योंकि मैंने सारी उम्र एजुकेशन से जुड़ा रहा हूँ और डिफरेंट कॉलेजेस में मैंने पढ़ाया है, चाहे वो मतलब टेक्निकल हैं या नॉन टेक्निकल हैं, तो मेरी और स्कूलों में भी मैंने स्टार्टिंग में पढ़ाया है जब मुझे जॉब नहीं मिल रही थी गवर्नमेंट, तो मेरी ये कोशिश रहेगी कि मैं एजुकेशन पे फोकस करूँ। और जो हमारा ब्रेन ड्रेन की समस्या है, यानी यहाँ से पढ़ के लोग विदेशों में जो है नौकरियाँ ले लेते हैं, पढ़ते यहाँ से हैं, आईआईटी आईआईटी से, आईआईएम से पढ़ के जॉब्स बाहर ले लेते हैं, तो उनके लिए मैं प्रार्थना करूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा और कुछ ऐसा रूल भी बनवाने की कोशिश करूँगा कि 10 साल आईआईटी से या आईआईएम से पढ़ के वो इंडिया में जॉब करें, तभी वो उनको एडमिशन मिलेगा।
सबसे बड़ा सवाल, जब राष्ट्रपति चुनाव के लिए आपके आवेदन की बात चल रही है तो यह कयास लगाए जा रहे हैं कि आप राष्ट्रपति जब उनको वेतन मिलता है वो आप वेतन नहीं लोगे तो वो भलाई के कार्यों में आप लगाओगे, तो वो क्या बात है, पूरी सच्चाई बताएं।
हमारे जो पंजाबी कम्युनिटी है उसमें ये कहा जाता है कि जो आपकी दसों नौ की नौ नाखूनों की कमाई है वो कुछ दो, दान दो, मतलब अपनी अपनी जो कमाई है उसमें पाँच दस परसेंट दान दिया करो।
हम्म, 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 हम्म,
तो मेरे को अब लगभग पचास हज़ार पेंशन मिल रही है पर मंथ हरियाणा गवर्नमेंट से।
हम्म,
तो मेरे को जो सैलरी मिलेगी सपोज़ राष्ट्रपति की तीन लाख या चार लाख जो भी होती है पर मंथ, मैं सारी की सारी जो है पीएम फंड में डोनेट कर दूंगा, ताकि वो जो है आने वाले जो है हमारे जो एमएलए हैं, एमपी है, मिनिस्टर्स हैं, उनको भी लगे कि हमें भी अपना कुछ परसेंटेज सीएम या पीएम फंड में दान करना चाहिए। और ये एक ऐसी शुरुआत होगी। मैं आपको मज़ेदार बात बताता हूँ कि मैं हरियाणा गवर्नमेंट में रहा हूँ, तो वहाँ जो मेनली हेड होता है ना, उसको डीडीओ बोलते हैं, डीडीओ। तो डीडीओ तक जब ये बात पहुँचेगी कि राष्ट्रपति और मिनिस्टर भी डोनेट कर रहे हैं, तो डीडीओज़ के पास मोस्टली बहुत पैसा होता है हरियाणा में।
तो तमाम पार्टी के नेताओं से आप क्या अपील करना चाहते हैं?
तो मैं तमाम पार्टीज़ के नेता से अनुरोध करना चाहूँगा कि मैं जो है सबसे यंग होऊंगा मेरा ख्याल, जो अब इलेक्शन लड़ रहे हैं, सबसे एनर्जेटिक होऊंगा, सबसे ज़्यादा मैंने काम किया है फील्ड में और सबसे ज़्यादा मुझे टेक्निकल और नॉन टेक्निकल नॉलेज है। फादर मेरे क्योंकि हेल्थ डिपार्टमेंट में थे तो हेल्थ की बहुत नॉलेज है डिपार्टमेंट की, तो मैं ये कहना चाहूँगा कि मुझे निर्विरोध चुना जाए।
सिरसा का बेटा, सिरसा का लाल संजीव कालड़ा जी हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने राष्ट्रपति चुनाव के लिए अपनी हुंकार भर दी है। साथियों, सभी साथियों से गुजारिश है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद, शुक्रिया।